नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से top ten daily current affairs series में। आज इकतीस जनवरी है और आज भी हम रोज की तरह दस सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। इस वीडियो से संबंधित पीडीएफ फाइल के लिए आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर न केवल आपको इस वीडियो से संबंधित पीडीएफ फाइल उपलब्ध होगी, बल्कि अन्य जीएस से संबंधित प्रमुख तथ्य भी उपलब्ध होंगे जो कि आपके जीके के नॉलेज में बढ़ोतरी करेंगे, जीएस की नॉलेज में बढ़ोतरी करेंगे। इसके साथ ही इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें ताकि कोई भी तथ्य आपसे ना छूट सके और आपको परीक्षाओं में मुसीबतों का सामना ना करना पड़े, कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े। इसके साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और इसके साथ साथ जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप जुड़ सके लक्ष्य के साथ और बढ़ सके अपने लक्ष्य की ओर। तो इसी के साथ चलते हैं कल के वीडियो के अंत में पूछे गए प्रश्न पर। तो कल के वीडियो के अंत में पूछा गया प्रश्न कुछ इस प्रकार था कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका ऑप्शंस थे जकार्ता, कुआलालंपुर, हनोई, मनीला। तो इसका आंसर होगा कुआलालंपुर। कुआलालंपुर में बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का मुख्यालय स्थित है। तो इसी के साथ चलते हैं आज के वीडियो के अपने पहले प्रश्न पर। तो पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि बुलेट ट्रेन परियोजना के लिए किस विनिर्माण कंपनी के साथ अनुबंध किया गया है? ऑप्शंस हैं Tata product projects limited, Larsen and Toubro, लोक निर्माण विभाग या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा लार्सन एंड टुब्रो को, एल एन टी को बुलेट ट्रेन परियोजना के निर्माण के लिए उसे संबंधित कार्यों को संपन्न करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट प्रदान किया गया है, कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। एल एन टी ने देश की सबसे, देश की पहली बुलेट ट्रेन परियोजना के लिए कॉन्ट्रैक्ट हासिल कर लिया है और एल एन टी ने national high speed rail corporation से इस अनुबंध को प्राप्त किया है। इस अनुबंध को किससे प्राप्त किया है? इस अनुबंध को national high speed rail corporation limited से प्राप्त किया गया है और किसने किसे मिला है? लार्सन एंड टुब्रो कंपनी को मिला है। Mumbai Ahmedabad bullet train corridor जो कि 508 किलोमीटर लंबा है और यहाँ पर इस कॉरिडोर पर जो ट्रेन की गति होगी, बुलेट ट्रेन की गति होगी वो 320 किलोमीटर प्रति घंटे के आस लगभग होगी और ये गुजरात, महाराष्ट्र और दादरा नगर हवेली के क्षेत्र से गुजरेगी, जो कि इस दूरी को दो से तीन घंटे में लगभग पूरा करेगी। इसके साथ ही ये 12 स्टेशनों को कवर करेगी इस रास्ते में और इस परियोजना को जापान की इंटरनेशनल कॉरपोरेशन एजेंसी द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है। किस कंपनी के द्वारा? जापान की इंटरनेशनल कॉरपोरेशन एजेंसी के द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है, यानी फिनांस किया जा रहा है। तो अहमदाबाद मुंबई बुलेट कॉरिडोर पहला भारत का bullet corridor train, bullet train corridor है और जिसमें दूरी कितनी है, 508 किलोमीटर है। तो यहाँ पे ट्रेन की जो गति है उसके लिए ट्रायल किया जा चुका है जो कि 320 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से होगा और इस दूरी को कम से कम दो से तीन घंटे में पूरा कर लिया जाएगा। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि भारत में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, शहीद दिवस के रूप में, के रूप में कौन सा दिन मनाया जाता है, कौन सी डेट को मनाया जाता है? ऑप्शन है सत्ताईस जनवरी, अट्ठाईस जनवरी, उनतीस जनवरी, तीस जनवरी। तो इसका आंसर होगा तीस जनवरी। तो प्रति वर्ष तीस जनवरी को भारत में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है क्योंकि इस दिन यानी कि तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को महात्मा गांधी की मृत्यु हुई थी। महात्मा गांधी को इस दिन यानी कि 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। तो महात्मा गांधी यानी कि मोहनदास करमचंद गांधी इनका पूरा नाम है, इन्हें महात्मा गांधी के नाम से जाना जाता है। महात्मा की उपाधि इन्हें रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा प्रदान की गई थी। रविंद्रनाथ टैगोर ने मोहनदास करमचंद गांधी को पहली बार महात्मा कहकर पुकारा था और उन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में, भारत की स्वतंत्रता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। जो इनके स्वतंत्रता प्राप्त करने के जो तरीके थे उनसे प्रभावित होकर रविंद्रनाथ टैगोर ने इन्हें महात्मा की उपाधि दी थी। इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को ब्रिटिश भारत के बॉम्बे प्रेसिडेंसी के पोरबंदर में हुआ था। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस, विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस मनाया जाता है सत्ताईस जनवरी, अट्ठाईस जनवरी, उनतीस जनवरी या तीस जनवरी। तो इसका भी आंसर होगा तीस जनवरी। तीस जनवरी को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के अवसर पर ही विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। तीस जनवरी को कुष्ठ रोग विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य कुष्ठ रोग को समाप्त करना तथा कुष्ठ रोग से पीड़ित रोगों के साथ होने वाले भेदभाव को समाप्त करना इसका उद्देश्य है, यानी कुष्ठ रोग को समाप्त करना तथा कुष्ठ रोग से जो पीड़ित लोग हैं उनके साथ होने वाले सामाजिक आधार पर जो भेदभाव हैं उनको समाप्त करना भी इसका उद्देश्य है। और इसका इलाज जो होता है वो मल्टी ड्रग थेरेपी के से होता है। मल्टी ड्रग थेरेपी में छः माह से बारह माह बारह माह तक यानी कि एक वर्ष तक दवाइयों का सेवन करना होता है। तो विश्व में विश्व कुष्ठ रोग दिवस जनवरी के अंतिम रविवार को मनाया जाता है, लेकिन भारत में इसे गांधी जी की पुण्यतिथि यानी कि तीस जनवरी को मनाया जाता है। तो इसी के साथ ये देखें तो कुष्ठ रोग एक संक्रामक बैक्टीरियल रोग है, संक्रामक बैक्टीरियल रोग है, कम्युनिकेटिव रोग है। ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है। बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। किस बैक्टीरिया से होने वाला रोग है? माइकोबैक्टीरियम लेप्री। क्या नाम है? माइकोबैक्टीरियम लेप्री, लेप्रे के कारण ये होता है। तो इस बैक्टीरिया का क्या नाम है? माइकोबैक्टीरियम लेप्रे नाम है। किसके रोग के कारण ये जिम्मेदार है? कुष्ठ रोग के कारक के रूप में ये जिम्मेदार है। तो इस रोग से मुख्य रूप से त्वचा और संबंधित जो तंत्रिका है, नर्वस सिस्टम है और आँखें इससे मुख्य रूप से प्रभावित होती हैं। इससे, इसके संबंध में भारत सरकार ने राष्ट्रीय कुष्ठ रोग निवारण कार्यक्रम की भी शुरुआत की थी, की गई है कि भारत सरकार ने इस रोग को समाप्त करने के लिए राष्ट्रीय कुष्ठ रोग निवारण कार्यक्रम को शुरू किया है। भारत में अब यह रोग यानी कि कुष्ठ रोग अब सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि भारत में अब दस हज़ार लोगों में से एक व्यक्ति से भी कम इस रोग से प्रभावित हैं, यानी कि एक, एक व्यक्ति से भी कम, यानी कि पूरा संपूर्ण रूप से कोई व्यक्ति इस रोग से प्रभावित नहीं है, यानी कि दस हज़ार लोगों में से एक व्यक्ति से कम इस रोग से प्रभावित लोग हैं भारत में। यानी कि भारत में अब ये सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या के रूप में नहीं देखी जाती है। तो यहाँ पर जो महत्वपूर्ण प्रश्न उठ जाते हैं हमारे लिए, कुष्ठ रोग जो है वो किससे होने वाला रोग है? तो बैक्टीरिया से होने वाला रोग है या वायरस से होने वाला रोग है। ये प्रश्न हमारे लिए उठ जाते हैं सीधे सीधे। तो ये बैक्टीरिया से होने वाला एक बैक्टीरियल रोग है, संक्रामक रोग है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आसानी से फैल सकता है और इसके लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, इसके लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया है और शरीर के त्वचा और तंत्रिका तंत्र या आंखों को प्रभावित करता है। तो चलते हैं वीडियो के अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि Asia Pacific personalised health index किसके द्वारा जारी किया जाता है? ऑप्शन है विश्व स्वास्थ्य संगठन, Lowy institute, Economist Intelligence Unit या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा Economist Intelligence Unit. Economist Intelligence Unit के द्वारा Asia Pacific personalised personalised health index का जारी किया जाता है। यह अभी हाल ही में एक नया इंडेक्स शुरू किया गया इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। इसके द्वारा स्वास्थ्य के 11 मानक और 11 स्वास्थ्य संबंधित प्रणालियों के आधार पर ये, ये मापा जाता है, ये देखा जाता है कि किस देश में 11 स्वास्थ्य प्रणालियों पर एक व्यक्ति की पहुंच कितनी जल्दी से होती है। यानी किसी व्यक्ति को अगर उन 11 स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं तो उसके लिए उस उसके पास जो सुविधाएँ हैं वो कितनी आसानी से, कितनी जल्दी से पहुँच पाएंगी। तो Asia Pacific personalised health index ये स्वास्थ्य सेवा की दिशा में स्वास्थ्य प्रणाली की प्रगति की माप करता है और इसका मूल्यांकन जो है 11 स्वास्थ्य समस्याओं के आधार पर ये मूल्यांकन करती है और वर्तमान में जिन देशों में ये अभी मूल्यांकन किया है इसने एशिया पैसिफिक एरिया में, जिसमें भारत, चीन, Singapore, Australia, Malaysia, Taiwan, Japan और थाईलैंड, इंडोनेशिया और दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड, ये देश इसमें आते हैं जो कि एशिया पैसिफिक वाले क्षेत्र में आते हैं, एशिया और प्रशांत महासागर के क्षेत्र में आने वाले प्रमुख देश हैं। तो इस रिपोर्ट में सिंगापुर ने 11 स्वास्थ्य प्रणालियों में सबसे बेहतर प्रदर्शन किया है, यानी कि सिंगापुर में अगर इन 11 स्वास्थ्य समस्याओं समस्याएँ होती हैं किसी एक व्यक्ति को, तो उसके पास पहुँच होगी कि वो उसके पास जल्द से जल्द वो सुविधा उपलब्ध होगी जिससे वो इन स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से उबर सके। तो इसी के साथ देखा जाए तो इसके बाद ताइवान दूसरे स्थान पर है और फिर जापान और ऑस्ट्रेलिया तीसरे और चौथे स्थान पर इसमें आते हैं। लेकिन भारत की स्थिति इसमें दयनीय बताई गई है। भारत की स्थिति दसवें स्थान पर रही कि जो ग्यारह स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं, उन ग्यारह स्वास्थ्य सुविधाओं में भारत आसानी से लोगों तक वो सुविधाएँ नहीं पहुँचा पाता है। इसके साथ साथ सबसे अंतिम स्थान पर, ग्यारहवें स्थान पर जो है इंडोनेशिया को रखा गया है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि प्रबुद्ध भारत पत्रिका के किस वर्ष गांठ का संबोधन प्रधानमंत्री के द्वारा 31 जनवरी 2021 को किया जाएगा? तो ऑप्शन है सौवीं वर्षगांठ पर, एक सौ पच्चीसवीं वर्षगांठ, एक सौ पचासवीं वर्षगांठ या एक सौ पचहत्तरवीं वर्षगांठ। तो इसका आंसर होगा एक सौ पच्चीसवीं वर्षगांठ के अवसर पर प्रबुद्ध भारत पत्रिका। प्रबुद्ध भारत एक पत्रिका है जो इकतीस जनवरी को प्रबुद्ध भारत की 125वीं वर्षगांठ समारोह पर के आयोजन पर किया जाएगा, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वर्षगांठ समारोह को संबोधित करेंगे। तो प्रबुद्ध भारत रामकृष्ण ऑर्डर की एक रामकृष्ण ऑर्डर की एक मा, मासिक पत्रिका है, रामकृष्ण मठ की एक मासिक पत्रिका है और इस पत्रिका की शुरुआत स्वामी विवेकानंद द्वारा अट्ठारह सौ छियानवे में की गई थी। कब की गई थी? अट्ठारह सौ छियानवे में की गई थी। किसके द्वारा? स्वामी विवेकानंद के द्वारा। तो प्रबुद्ध भारत पत्रिका ने देश में जो प्राचीन आध्यात्मिक ज्ञान है, है ना, आध्यात्मिक ज्ञान है, स्पिरिचुअल नॉलेज है, उसके संदेश को फैलाने के लिए एक प्रमुख माध्यम माध्यम के रूप में काम किया है। और प्रबुद्ध भारत पत्रिका का प्रकाशन शुरुआत में मद्रास में शुरू किया गया था। कहाँ शुरू हुआ था ये? मद्रास में शुरू हुआ था। फिर उसके बाद यह पत्रिका दो वर्षों के लिए चेन्नई में प्रकाशित हुई तथा उसके बाद ये वहाँ से शिफ्ट होकर और इसका प्रकाशन फिर अल्मोड़ा में किया गया और उसके बाद अप्रैल 1899 में फिर से पत्रिका का प्रकाशन अद्वैत आश्रम में स्थानांतरित कर दिया गया। अद्वैत आश्रम अद्वैत आश्रम मायावती की स्थापना अट्ठारह निन्यानवे में रामकृष्ण मठ की एक शाखा के रूप में किया गया, जो कि कहाँ है? उत्तराखंड में स्थित है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि चौरी चौरा घटना का शताब्दी वर्ष मनाया जाएगा, कब मनाया जाएगा? चौरी चौरा चौरी चौरा घटना का शताब्दी वर्ष कब मनाया जाएगा? तो ऑप्शन है एक फरवरी, दो फरवरी, तीन फरवरी और चार फरवरी। तो इसका आंसर होगा चार फरवरी को। चार फरवरी को चौरी चौरा घटना का शताब्दी वर्ष मनाया जाएगा, यानी कि सौ साल इसे पूरे हो जाएंगे। चार फरवरी 2021 को चौरी चौरा घटना के चौरी चौरा घटना, चौरी चौरा एक स्थान है जो कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर ज़िले के पास स्थित है और यह ऐतिहासिक चौरी चौरी घटना के लिए जाना जाता है। चौरी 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 चौरा जो घटना है वो चार फरवरी 1922 को हुई थी। ये असहयोग आंदोलन के दौरान यह घटना हुई थी। चौरी चौरा स्थान पर, चौरी चौरा शहर में चार फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन के समर्थक में जो समर्थनकारी थे, आंदोलनकारी थे, वो यहाँ पर रैली निकाल रहे थे और इसके बाद पुलिस के साथ मुठभेड़ हो जाती है यहाँ के जो क्रांतिकारी होते हैं। फिर उसके बाद गुस्साए हुए लोगों ने पुलिस स्टेशन में आग लगा देते हैं, जिसमें कई पुलिस वालों की मृत्यु होती है और आम नागरिकों की भी, कुछ आम नागरिकों की भी मृत्यु होती है। जिस इस हिंसा के कारण महात्मा गांधी 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन को रोक देते हैं और असहयोग आंदोलन को रोक देते हैं। गौरतलब है कि पूर्ण स्वराज और स्वशासन को प्राप्त करने के लिए 4 सितंबर 1920 को गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। तो असहयोग आंदोलन किसके कारण रुकता है? चौरी चौरा में हुई घटना के कारण रोका जाता है, जो हिंसा हुई उसके कारण रोक दिया जाता है। तो चौरी चौरा घटना कब शुरू, कब हुई थी? चार फरवरी 1922 में हुई थी, जिसको अब 100 वर्ष पूरे हो गए हैं। और ये किस आंदोलन के दौरान हुई थी ये घटना? असहयोग आंदोलन के दौरान हुई थी। और असहयोग आंदोलन की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी 1920 में, 4 सितंबर 1920 में की गई थी। तो इस यह समारोह 4 फरवरी से शुरू होगा और पूरे एक साल तक चलेगा और जिसका संबोधन किसके द्वारा किया जाएगा? 4 फरवरी को, जिसकी शुरुआत किसके द्वारा की जाएगी, उद्घाटन किसके द्वारा किया जाएगा? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया जाएगा। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले प्रश्न पर। वर्चुअली इसका उद्घाटन किया जाएगा। तो अगला प्रश्न है कि पर्यावरण मंत्रालय ने हाल ही में किस प्रजाति के संरक्षण के लिए एक राष्ट्रीय कार्य योजना जारी की है? ऑप्शन है एशियाई हाथी, एशियाई शेर, समुद्री गाय या समुद्री कछुआ। तो इसका आंसर होगा समुद्री कछुआ। तो अभी पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने अभी हाल ही में Marine megafauna and stranding guidelines और national marine turtle action plan जारी किया है। और इस दस्तावेज में समुद्र तट पर फंसे जो जानवर हैं, कछुए हैं या दूसरे जो जीव हैं, उनके उनके निपटने की रूपरेखा, समुद्री प्रजातियों और उनके आवासों के लिए जो खतरे हैं उनको कम करने के प्रबंधन की कार्य, कार्यवाही के संबंध में ये समझौता किया गया है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि रिस्टोरिंग क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी पर किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने इवेंट आयोजित किया है? तो ऑप्शन है आपके पास विश्व बैंक, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व आर्थिक मंच, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा विश्व आर्थिक मंच। रीस्टोरिंग क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी, इसका जो मीनिंग है, इसका जो कारण है वो ये है कि जो ये इवेंट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जो किया जा रहा है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा किया जाता है, इसमें कॉमन ट्रस्ट नेटवर्क द्वारा इसे आयोजित किया गया था ताकि जो सीमाएँ हैं, जो देशों की सीमाएँ हैं, उनको फिर से खोला जाए और आवश्यक नीतियाँ और साझेदारी के साथ खोला जाए, जिसमें आसानी से, सुरक्षित तरीके से, सतत तरीके से आवश्यक यात्रा और पर्यटन और जो कॉमर्शियल यात्राएँ हैं उनको सुलभ बनाया जाए ताकि एक लंबी चौड़ी प्रक्रिया को फॉलो ना किया जाए। तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रिस्टोरिंग क्रॉस बॉर्डर मोबिलिटी कार्यक्रम से को संबोधित अभी हाल ही में किया है। जैसे कि जो विश्व आर्थिक मंच है ये गैर लाभकारी स्विट्ज़रलैंड में स्थित मंच है और इसका मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा में इसका मुख्यालय है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? 1971 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसके द्वारा कुछ रिपोर्ट्स जारी की जाती है जो महत्वपूर्ण रिपोर्ट है, हमारी परीक्षाओं में पूछ ली जाती है कि ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई हैं। तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा ही जारी किया जाता है। इसके अलावा global competitiveness report, global human capital report, travel and tourism competitiveness report, global risk report और inclusive growth and development report. ये जो सभी रिपोर्ट हैं, जो छः रिपोर्ट हैं, इन रिपोर्टों को कौन जारी करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि भारत ने किस मित्र देश के साथ पर्यावरण का वर्ष लॉन्च किया है? तो ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश। तो इसका आंसर होगा फ्रांस। तो अभी हाल ही में पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने अपने फ्रांसीसी समकक्ष के साथ पर्यावरण में इंडो फ्रेंच वर्ष का शुभारंभ किया। भारत और फ्रांस असम, राजस्थान और झारखंड में कुछ परियोजनाओं को शुरू करेंगे और इसका उद्देश्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट में भारत और फ्रांस के सहयोग को और ज़्यादा मजबूती प्रदान करना है। इसके अलावा भारत और फ्रांस के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को भी शुरू किया गया था, आईएसए को भी शुरू किया गया था, जो कि पर्यावरण हितैषी कार्यक्रम है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है, जिसका उद्देश्य उष्णकटिबंधीय देशों में आने वाले, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आने वाले देशों से आग्रह करना है कि वो सौर ऊर्जा के माध्यम से ही अपने ऊर्जा की आपूर्ति को सुनिश्चित करें और इस संगठन में, इस अलायंस में, इस गठबंधन में वे शामिल हों। तो इसी के साथ हम देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस दूरसंचार कंपनी ने हैदराबाद में 5G ready network की घोषणा की है? तो ऑप्शन है भारती एयरटेल, रिलायंस जियो, भारतीय दूरसंचार निगम लिमिटेड, आइडिया, वोडाफोन। तो इसका आंसर होगा भारती एयरटेल। तो अभी हाल ही में भारती एयरटेल ने 5G सेवाओं को सफलतापूर्वक प्रदर्शित करते हुए भारत के लिए ये भारत करते हुए भारत में पहला दूरसंचार ऑपरेटर बनकर उभरा है जिसने 5G को अब लॉन्च किया है हैदराबाद में। कहाँ लॉन्च किया है? हैदराबाद में 5G को लॉन्च किया है। किसने? भारती एयरटेल ने लॉन्च किया है। तो ये भारत का पहला दूरसंचार ऑपरेटर कंपनी बनकर आया है सामने निकल के। और भारतीय, भारत एयरटेल ने घोषणा की है कि उसने हैदराबाद में एक वाणिज्यिक नेटवर्क पर पांचवी पीढ़ी यानी कि 5G fifth generation की योजना बनाई है। और भारती एयरटेल ने बताया है कि जो स्पेक्ट्रम ब्लॉक हैं उसमें 4G और 5G नेटवर्क दोनों को एक साथ संचालित करने के लिए डायनामिक स्पेक्ट्रम शेयरिंग का इस्तेमाल करेगी। और इसके साथ साथ भारत की प्रमुख दूरसंचार कंपनियों में से एक non stand alone network technology के माध्यम से 1800 मेगाहर्ट्ज़ बैंड में ये मौजूद स्पेक्ट्रम को एक शीर्ष पर रखेगी, शीर्ष पर करने की यानी शीर्ष पर करने में कामयाब रही। इसके अलावा ये एयरटेल ने दावा किया कि 5G network, इसके 5G network ने अपने प्रदर्शन के दौरान फुल लेंथ फिल्म डाउनलोड करने में केवल एक कुछ सेकंड का समय लगेगा। इसका दावा है कि 5G इसके नेटवर्क पर फुल लेंथ फिल्म को डाउनलोड करने में कुछ सेकंड का ही समय लगेगा। तो इसी के साथ ये थे हमारे आज के 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण सिद्ध हो। आपकी परीक्षाओं में इससे संबंधित प्रश्न अवश्य ही आते हैं और इसी प्रकार के प्रश्न आजकल की परीक्षा में बन भी रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा आप लोगों ने देखा होगा, मैं इस बात की आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। और चलते हैं वीडियो के अंत में पूछे जाने वाले प्रश्न पर। तो अंत में पूछा जाने वाला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि भारत में किस भारत, भारत ने किस बंदरगाह को दो मोबाइल हार्बर क्रेन की आपूर्ति की गई है? ऑप्शन है सितवे, चाबहार, हम्बनटोटा बंदरगाह या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि भारत ने किस बंदरगाह को दो मोबाइल हार्बर क्रेन की आपूर्ति की है। तो आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा, और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आप जुड़ सके लक्ष्य के साथ और बढ़ सके अपने लक्ष्य की ओर। धन्यवाद।